सब्सक्राइब करिए Shree Homoeo यूट्यूब चैनल और बेल आइकॉन दबाकर सभी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाइए।
Hello friends, myself doctor Satya और Shree Homoeo के इस नए वीडियो में मैं आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत करती हूं। दोस्तों, आज हम आपसे बात करने वाले हैं top 10 homeopathic mother tinctures के बारे में। जानेंगे हम कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट mother tincture के बारे में जो बहुत सारी बीमारियों में काफी ज्यादा यूजफुल रहते हैं। तो आइए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं।
क्या आप अपनी हेल्थ प्रॉब्लम से परेशान हैं? तो समय गंवाए बिना बेस्ट होम्योपैथिक ट्रीटमेंट पाने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं।
वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी दोस्तों से कहना चाहूंगी, जो भी हमारे चैनल Shree Homoeo पे पहली बार आ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को टैप कर लें, क्योंकि इस तरह के नॉलेजेबल वीडियोस हम आपके लिए रोजाना लेकर आते रहते हैं। और दोस्तों, इसी के साथ साथ यदि आप मुझसे कोई भी क्वेश्चन करना चाह रहे हैं तो आप मेरे लाइव सेशन को ज्वाइन कर सकते हैं। इसके लिए आपको करना होता है चैनल को subscribe and bell icon tap, ताकि जब भी मैं लाइव सेशन लेकर आऊँ आप उसमें मेरे पास जुड़ सकें और अपने लिए जो भी सुझाव लेना हो वो पूछ सकें। चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं हम इन होम्योपैथिक मदर टिंचर्स के बारे में। सबसे पहला मदर टिंचर है हमारे पास यहाँ पर एसिड फॉस क्यू। देख सकते हैं आप लोग, ये जो एसिड फॉस क्यू है ये बहुत इफेक्टिव मदर टिंचर है। खास तौर पे अगर किसी का बहुत ज्यादा हेयर वाइट हो रहा हो, यानी जो ग्रेइंग ऑफ हेयर होती है, सफेद बाल हो जाता है, बहुत ज्यादा वीकनेस है, कमजोरी की प्रॉब्लम है, स्पर्मेटोरिया की प्रॉब्लम है, या आपको बहुत ज्यादा फिजिकली बहुत ज्यादा कमजोर महसूस करते हैं, तो एसिड फॉस क्यू ऐसे लोगों के लिए बहुत ज्यादा इफेक्टिव है और आप acid phos Q mother tincture का प्रयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, नेक्स्ट mother tincture है आपका berberis aquifolium Q. Berberis aquifolium Q बहुत ज्यादा यूजफुल होता है, खास तौर पे यदि आप कॉम्प्लेक्शन इंप्रूवमेंट करना चाह रहे हैं तो आपके कॉम्प्लेक्शन को साफ करने के लिए, आपके रंग को साफ करने के लिए, पिंपल्स के लिए, अगर आपके चेहरे पे दाग धब्बे हैं, पिंपल्स हैं, कहीं पर निशान रह गए हैं, तो उस पर आपको इसे बर्बेरिस एक्वाफोलियम मदर टिंचर को पीना होता है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं बर्बेरिस वल्गेरिस। नाम का याद रखिएगा, वो था बर्बेरिस एक्वाफोलियम, ये है बर्बेरिस वल्गेरिस। तो ये बर्बेरिस वल्गेरिस जो मदर टिंचर है, ये किसी भी तरह के स्टोन के लिए, खासतौर पे रीनल स्टोन, यानी अगर आपको गुर्दे की पथरी की शिकायत है, इसके साथ साथ आपके आपका रीनल स्टोन के साथ साथ अगर आपको गॉल ब्लैडर की भी पथरी है, दोनों ही कंडीशन में बर्बेरिस वल्गेरिस अच्छा रोल प्ले करती है। और आप गुर्दे की पथरी as well as gall bladder stone, यानी आपके पित्त के थैले की पथरी, दोनों में ही आप इस दवा का प्रयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन हम देख लेते हैं, ये है हमारी चिलीडोनियम। चिलीडोनियम मदर टिंचर बहुत इफेक्टिव होता है आपका लीवर की प्रॉब्लम के लिए।
खास तौर पे आपको अगर लीवर के रीजन में दर्द रहता है, खाना ठीक से नहीं पचता है, कब्ज वगैरह की शिकायत रहती है या आपको पथरी की प्रॉब्लम है, तो आपको चिलीडोनियम क्यू यूज कर सकते हैं। Chelidonium Q mother tincture form में आपको यूज करना है। नेक्स्ट मेडिसिन है आपके क्रैटेगस। हार्ट ट्रबल्स, यदि आपका दिल काफी कमजोर है तो आपके लिए बेस्ट हार्ट टॉनिक रहेगी। क्रैटेगस क्यू आप लोग प्रयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट हम देख लेते हैं यहाँ पर ये हमारे damiana Q for male. Male में सेक्सुअल वीकनेस के लिए आप दामियाना क्यू का प्रयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है हमारी नई मेडिसिन है फ्रेक्सिनस अमेरिकाना। फ्रेक्सिनस अमेरिकाना महिलाओं के लिए है, जहां पर अगर आपको यूट्राइन फाइब्रॉइड यानी यूट्रस में जो गठान हो जाती है या रसौली बोलते हैं बहुत से लोग, तो यूट्राइन फाइब्रॉइड, यूट्रस में बच्चेदानी में गांठ होना, रसौली होना, उसमें आप इसका प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन है हमारे पास जस्टिशिया क्यू। आपको किसी भी तरह का कफ हो, क्रॉनिक से क्रॉनिक कफ हो, अगर आपका बलगम छाती में जमा हुआ है, नहीं निकल रहा है, हमेशा कफ कोल्ड बना रहता है, खांसी आती रहती है, तो ये आपके खांसी के लिए बहुत ही इफेक्टिव है। खांसी में, कोल्ड कफ कोराइजा में आपको जस्टिशिया क्यू का उपयोग करना होता है। नेक्स्ट मदर टिंचर है हमारे पास Hydrastis can Q. Hydrastis can Q बहुत सारी बीमारियों में काम आने वाला मदर टिंचर है, बहुत इफेक्टिव रहता है कब्ज के लोगों में, जिन लोगों को कब्ज की बहुत ज़्यादा परेशानी रहती है, आपका पेट सही से साफ नहीं हो पाता है, कॉन्स्टिपेशन रहता है, या पोस्ट नेजल ड्रिप की प्रॉब्लम होती है। कई लोग कहते हैं कि हमारा हमेशा नाक में सर्दी बनी रहती है, गले में ऐसा लगता है म्यूकस आ रहा है, तो ऐसी सभी कंडीशन में हाइड्रेस्टिस बहुत ज़्यादा उपयोगी है। इसके साथ साथ आपका ब्रेस्ट में ट्यूमर वगैरह, उसमें भी ये अच्छा आपका उपयोग होता है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने आपसे बात की कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट होम्योपैथिक मदर टिंचर्स के बारे में। अब आप लोग जानना चाह रहे होंगे कि ये जो मदर टिंचर्स हैं इन्हें हमें किस प्रकार से प्रयोग करना है। इनमें जितने भी मदर टिंचर मैंने आपको बताए हैं इन्हें आपको आधे कप पानी में, लगभग आधा कप पानी लीजिए, नॉर्मल पानी लेना है, ना बहुत ज़्यादा ठंडा हो ना बहुत ज़्यादा गर्म हो। तो आधे कप पानी में आपको इसकी लगभग 15 से 20 बूंदें मिलानी होती हैं और दिन भर में तीन बार, सुबह, दोपहर और शाम, खाना खाने के आधे घंटे पहले आप इस दवा का सेवन कर सकते हैं। इस प्रकार से आप इन सभी दवाओं को ले सकते हैं। तो थ्री टाइम्स अ डे आप रिपीट करिए और 15 से 20 बूंदें एक बार में आपको पानी में मिला करके पीना होता है। इस तरह से आप इसकी डोज ले सकते हैं। यही डोज अगर आप किसी बच्चे में देंगे, किसी छोटे बच्चे में आप किसी परेशानी के लिए दे रहे हैं, तो इसकी डोज आधी कर दे, दस बूंदें कर दीजिए। तो एडल्ट में आपको पंद्रह से बीस बूंदें और बच्चे में लगभग दस बूंदों का ही प्रयोग करना है। तो दोस्तों ये थी मदर टिंचर की डोज, ठीक है।
अब हम बात कर लेते हैं ये मदर टिंचर्स आपको कहाँ से मिल सकते हैं। ये सारी होम्योपैथिक दवाएं हैं, तो इनको लेने के लिए सिर्फ और सिर्फ होम्योपैथिक मेडिकल पर ही जाएं, वहीं पर आपको ये दवाएं अवेलेबल हो पाएंगी। ये जो वीडियो आप लोग देख रहे हैं उसका डिस्क्रिप्शन चेक करिए और जिस दवा को आप लेना चाह रहे हैं उसका डिस्क्रिप्शन पे हमने लिंक दिया हुआ है, वहां से आप क्लिक करके इस दवा को ऑर्डर करके भी मंगा सकते हैं, या आप हमारी वेबसाइट W W dot Shree Homoeo centre dot com से भी जाके ऑर्डर कर सकते हैं। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि दवाएं कहाँ से मिल सकती हैं, कौन सी दवा किस प्रॉब्लम में उपयोगी है। मैंने आपको एक जनरल सा एक एक लाइन में समझाने की कोशिश की है। यदि आपके पास कोई भी डाउट हो तो आप यूट्यूब के कमेंट सेक्शन पे भी कमेंट करके पूछ सकते हैं। ये मैंने आपको मदर टिंचर, कुछ ही मदर टिंचर्स के बारे में अभी बताया है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके आगे वाले मदर टिंचर्स के बारे में बात करेंगे और साथ ही ये भी जानेंगे कि किन-किन बीमारियों में आप उन दवाओं का सेवन कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा अपने दोस्तों के साथ, अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पे, क्योंकि होम्योपैथिक दवाएं एकदम सेफ और नेचुरल होती हैं जिन्हें हर उम्र का व्यक्ति प्रयोग कर सकता है। इनके ऐसे कोई साइड इफेक्ट्स भी नहीं होते हैं और बहुत ही आसानी से और बहुत ही कम रेट में आपको ये मिल जाती हैं। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, मिलते हैं इसी तरह के अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।